दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में जिस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके दोस्तों आप भी सिर्फ कुछ ही मिनटों में बिना किसी कोडिंग नॉलेज के और बिना किसी पैसों के अपने लिए एक एंड्रॉइड एप्लीकेशन बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Digital Marketing Guruji. आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप भी अपने लिए घर बैठे बिना किसी कोडिंग नॉलेज के और बिना इन्वेस्टमेंट के अपने लिए सिर्फ कुछ ही मिनटों में 10 मिनट में आप अपने लिए एक फ्री एंड्रॉइड एप्लीकेशन बना सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को गूगल एड्स की मदद से या फिर दोस्तों फेसबुक एड्स की मदद से मोनेटाइज भी कर सकते हैं और प्ले स्टोर पे अपलोड करके पैसा भी बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी जानना है कि आप अपने लिए एक फ्री एंड्रॉइड एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं तो ये वाला वीडियो पूरा देखना। और दोस्तों अगर आपको ऐसे वीडियोस लगातार देखना है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस बटन पे क्लिक कर लेना और साथ ही साथ दोस्तों आपको जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है इस बटन पर जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें।
दोस्तों आज की इस वीडियो में जिस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके हम अपने लिए दोस्तों बिना किसी कोडिंग एक्सपीरियंस के एक फ्री एप्लीकेशन बनाने वाले हैं, उस प्लेटफॉर्म का नाम है दोस्तों मोबीजी। तो सबसे पहले अगर आपको दोस्तों एप्लीकेशन बनाना है तो गूगल में आपको विजिट करना है और गूगल में विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है मोबीजी और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। सर्च बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मोबीजी डॉट कॉम का जो वेबसाइट है उसका लिंक आपके सामने आ रहा है और यहाँ पे आप दोस्तों पढ़ सकते हैं Mobizy create your app easily. तो अगर आपको भी दोस्तों एप्लीकेशन बनाना है तो अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस वाले Official website के लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। Official website के लिंक पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबीजी डॉट कॉम का जो ऑफिशियल होम पेज है वह आपके सामने खुल चुका है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं स्टार्ट थ्री फ्री एप्लीकेशन का जो बटन है वो भी आपको दिख रहा है। एक बात मैं आपको और बता देता हूँ दोस्तों, अगर आप मोबीजी डॉट कॉम का इस्तेमाल करके अपने लिए एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको थ्री एप्लीकेशंस का लिमिट मिलेगा। आप यहाँ से फ्री में सिर्फ और सिर्फ तीन एप्लीकेशन बना सकते हैं। थ्री एप्लीकेशन बनाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए प्राइसिंग का कुछ ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पे थोड़े बहुत पेमेंट करने पड़ेंगे और पेमेंट्स करके आप अपने एप्लीकेशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं, यानी कि और अपने लिए नए एप्लीकेशंस बना सकते हैं। अब इनमें से आपको कौन सा प्राइस लेना है कौन सा प्लान नहीं लेना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, हम आपको रिकमेंड नहीं करते हैं। एक और बात मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, एप्लीकेशन बनाने से पहले आप यहां से जो भी एप्लीकेशन बनाएंगे दोस्तों उनको सिर्फ और सिर्फ आप एंटरटेनमेंट के लिए या फिर थोड़े बहुत पैसे कमाने के लिए, एफिलिएट मार्केटिंग करने के लिए या फिर दोस्तों आप छोटा मोटा कोई शुरुआत करने के लिए आप इन एप्लीकेशंस को यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ से कोई एप्लीकेशन बना, बना के कोई बड़ा बिजनेस या कोई बड़ा आइडिया क्रिएट नहीं कर सकते। इसलिए दोस्तों एप्लीकेशन बनाने से पहले आप यहाँ पे जो पूरी की पूरी डिटेल्स हैं उनको आप पढ़ लेना और डिटेल्स पढ़ने के बाद आप यहाँ से अपने एप्लीकेशन बना सकते हो ताकि आपको किसी भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़े। चलिए दोस्तों शुरू करता हूँ अब वीडियो और मैं आपको बता देता हूँ कि आप इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके अपने लिए एक free एप्लीकेशन कैसे बना सकते हो। सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आपका एप्लीकेशन बनाना है तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा है स्टार्ट थ्री free apps का, तो सिंपली आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस है वो अब आपके सामने शुरू हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पेज आपके सामने खुल चुका है। कुछ मिनट्स में आप यहाँ से एप्लीकेशन बना लोगे, कोई फिक्र नहीं है, आपको यहाँ पे कोई कोडिंग वोडिंग की भी जरूरत नहीं है और आपको थ्री एप्लीकेशन बनाने के लिए कोई पैसा भी नहीं देना पड़ेगा। अब आप यहाँ पे देखिए create an app in minutes और यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का बटन दिख रहा है। सिंपली दोस्तों आपको गेट स्टार्टेड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन बनाना चाहते हो तो आपको करना क्या है, आपका एक अकाउंट यहाँ पे डालना पड़ेगा, यानी कि बनाना पड़ेगा। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो आप उसको लॉगिन कर लो, नहीं है तो देखिए आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट का जो बटन दिख रहा है सिंपली आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों आपसे कुछ डिटेल्स मांगी जा रही है तो आप अपना डिटेल्स यहाँ पे फिल कर दो। मैं अपनी सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फॉर्म था मेरे सामने वो पूरा फॉर्म मैंने फिल कर दिया है। फॉर्म फिल करने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ के आपको यहाँ पे एक बटन दिख रहा है क्रिएट अकाउंट का, तो आपको क्रिएट अकाउंट वाला जो बटन दिख रहा है इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। बटन पर दोस्तों आप जिसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो ईमेल एड्रेस आपने डाला था उसको वेरीफाई करने के लिए आपके पास यहाँ पे एक ओटीपी आया होगा, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। तो मैं यहाँ पे देखिए सेंड वेरिफिकेशन पे क्लिक करूंगा सबसे पहले और जो ओटीपी है वो मैं भेज दूंगा अपनी ईमेल एड्रेस। तो दोस्तों अभी मैंने यहाँ पे वेरिफिकेशन लिंक भेज दिया और उन लिंक को मैंने वेरीफाई भी कर दिया है। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। डन वाले बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा यहाँ पे और एप्लीकेशन बनाने का जो अगला प्रोसेस है वो भी आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए एक प्लस का बटन दिख रहा है, सिंपली आपको प्लस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। प्लस वाले बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं न्यू एप्लीकेशन बनाने का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है वो अब आपके सामने शुरू हो चुका है। सबसे पहले देखिए दोस्तों अगर आप चाहें तो अपनी एप्लीकेशन का जो आइकन है वो आप अपलोड कर सकते हैं, यानी कि आप अपना लोगो अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे दोस्तों कोई टेम्परेरी इमेज आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ। मेरे पास दोस्तों किसी एप्लीकेशन का लोगो यहाँ पे वैसे नहीं है, तो मैं यहाँ पे देखिए फेसबुक का जो लोगो है वो मैं अपलोड यहाँ पे कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, ऐप का नेम देना है। तो मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों वॉक्स कार्ट करके एप्लीकेशन का नाम दे देता हूँ। ये मेरी कंपनी का नाम है तो मैंने ये वाला नाम यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए पैकेज नेम डालना है। अब पैकेज नेम क्या होता है यहाँ पे अगर आपको जानना है तो व्हाट इज पैकेज नेम, देखिए आप इस पे क्लिक कर दो और आप पैकेज नेम जान सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको यहाँ पे पैकेज नेम देना है तो आप यहाँ पे देखिए दे सकते हो। मैं इस प्रकार का जो पैकेज नेम है वो आपको देना है, डॉट कॉम ऐसे कुछ करके डॉट्स वगैरह आना चाहिए। तो मैं यहाँ पे देखिए वॉक्स कार्ट देखे ट्राई कर लेता हूँ। इस प्रकार से आपको पैकेज नेम देना है। उसके बाद दोस्तों फॉन्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा है। फॉन्ट ऑप्शन अगर आप चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अगला ऑप्शन दिख रहा है वन सिग्नल आईडी का। अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हो, नहीं है तो कोई बात नहीं, सिंपली आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला स्टेप आपके सामने खुल चुका है। अब आप यहाँ पे देखिए आप अपने जो आपका एप्लीकेशन है उसके कलर वगैरह के ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, तो आप अपने कलर वगैरह चूज कर सकते हो। देखिए डार्क कलर है, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो तो देखिए चेंज कर सकते हैं। मैं मान लीजिए इस प्रकार का जो कलर है वो मैं कर देता हूँ, ये देखिए ओके पे करता हूँ और इस प्रकार का जो कलर है वो चेंज हो गया, यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों प्राइमरी कलर आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्राइमरी कलर में अगर आपको कोई चेंजेस करना है तो देखिए इस प्रकार से कर सकते हो और ओके पे आपको क्लिक करना है। प्राइमरी कलर भी चेंज हो चुका है। उसके बाद दोस्तों अगला कोई आ, कलर है वो भी अगर आपको चेंज करना है तो कर सकते हो, अगर आपको नहीं करना तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे दोबारा से नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर सकते हो। नेक्स्ट वाले बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं अब आपके सामने ऑप्शन आ रहा है एड्स चूज करने का। आप जो एप्लीकेशन बना रहे हैं दोस्तों उस पर आप कौन से प्रकार के एड्स लगाना चाहोगे वो भी आप डिसाइड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो आप यहाँ पे दोनों ऑप्शन देख सकते हैं। अगर आपको एडमॉब का ऐड लगाना है तो आप वो लगा सकते हो और अगर आपको फेसबुक एड्स लगाने हैं तो वो लगा सकते हो। मैं आपको दो बोलूँगा कि दोस्तों आप फेसबुक एड्स चूज़ करो, वो आपके लिए अच्छा है। आप फेसबुक से आसानी से ऐड वगैरह लगा सकते हो यहाँ पे, और अगर आप चाहो तो दोस्तों एडमो से भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपके पास एडमो का एप्लीकेशन का आईडी है या फिर कोई आपके पास अकाउंट है तो आप उनको यहाँ पे देखिए डायरेक्ट आप लगा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे दोस्तों ये वाला जो आ, जो पार्ट है वो मैं स्किप कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास एडमो का, का भी कोई आईडी नहीं है और ना फेसबुक का कोई आईडी है, तो मैं यहाँ पे ये वाला पार्ट स्किप कर देता हूँ। अब आपको करना क्या है, सिंपली जो आ, सही वाला बटन है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं अब हम जो डैशबोर्ड है एप्लीकेशन का उसके अंदर विजिट कर चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो डैशबोर्ड है वो आपके सामने ओपन हो चुका है एप्लीकेशन का। सिंपली दोस्तों अगर आप चाहो तो इस पर दोबारा से क्लिक कर सकते हो और जैसे दोस्तों क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन का कंप्लीट डैशबोर्ड है वो खुल चुका है। और ये जो आप दोस्तों डैशबोर्ड देख सकते हैं, इस डैशबोर्ड की मदद से अब आप अपने एप्लीकेशन को आसानी से कस्टमाइज कर सकते हैं, आप इसको अपने अनुसार बना सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि मैं आपको इसके ऊपर अगला वीडियो बना के दूं कि आप इसको कैसे कस्टमाइज करोगे अपने अकॉर्डिंग इस एप्लीकेशन को और कैसे आप इसको डाउनलोड करके प्ले स्टोर पे अपलोड करोगे और आप इस पे ऐड वगैरह लगा के पैसा कैसे कमाओगे, अगर आप इनके ऊपर वीडियोस चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अगर ये वाला वीडियो अच्छा रिस्पॉन्स करेगा और मुझे इस वीडियो पे अच्छे खासे लाइक्स, व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स मिले तो अगला वीडियो आपके लिए तैयार है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस एप्लीकेशन को कैसे कस्टमाइज करोगे और कस्टमाइज करने के बाद इस एप्लीकेशन को आप कैसे डाउनलोड करोगे और प्ले स्टोर पे कैसे अपलोड करोगे। आपके लिए अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग वीडियो बनाऊंगा और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि एडमो से आप इस एप्लीकेशन को कैसे मोनेटाइज करोगे, Facebook की मदद से आप इस एप्लीकेशन को कैसे मोनेटाइज करोगे और बिना किसी इन्वेस्टमेंट के इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके पैसा कैसे बनाओगे, वो मैं आपको हर वीडियो बना के आपको अलग-अलग पार्ट में दूंगा। अगर आपको सारे के सारे वीडियो पार्ट्स चाहिए तो मैं आपको बोल रहा हूं वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। कमेंट करके बताओ कि अगला वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपके लिए वीडियो तैयार रखता हूं, कमेंट करते ही आपके लिए अपलोड हो जाएगा, अगला पार्ट आपके लिए तैयार हो जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और दोस्तों आपने ये भी सीख लिया होगा कि किस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके आप अपने लिए एक एंड्रॉइड एप्लीकेशन बना सकते हैं। दोस्तों आज का जो मेरा वीडियो है वो वीडियो नंबर पार्ट नंबर वन था। आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप प्लेटफॉर्म के ऊपर एप्लीकेशन को कैसे बना सकते हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन को कस्टमाइज करना सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कॉमेंट करो, मैं आपके लिए अगला पार्ट बना के जरूर पोस्ट कर दूंगा। और साथ ही साथ दोस्तों इससे रिलेटेड और भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हो, आपको हर एक पार्ट में बना के अपलोड जरूर कर दूंगा। और एक बात दोस्तों, अगर आज के वीडियो से रिलेटेड आपको कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और अगर आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और अगर आपको इसी प्रकार के वीडियोस लगातार देखना है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन का जो बटन आ रहा है उस बटन को जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों।